स्वागत है आपका इंग्लिश लिटरेचर CASTLE चैनल पे। आज हम बात करेंगे Boston Tea Party की। जैसे कि हम पहले भी बात कर चुके हैं कि हिस्ट्री से जुड़ी हुई कई सारी घटनाएँ लिटरेचर पे बहुत गहरा असर डालती हैं। उसमें से एक ये खास घटना है जिसका जिक्र मैं करना चाहूँगा आज। क्या हुआ था ये? जी हाँ, ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इवेंट था जिसके अंदर AmericanRevolution शुरू हुआ और यहाँ से अमेरिका में आज़ादी की लड़ाई की तरफ प्रोटेस्ट चालू हुआ। इसलिए यही वो इवेंट है जिसने अमेरिका को बहुत फ़ायदा पहुँचाया। इसको हम जोड़ सकते हैं जो कि भारत में दांडी मार्च हुई थी, कुछ इस तरह का था। नमक पे टैक्स लगा दिया था अंग्रेज़ों ने और फिर महात्मा गांधी जी ने हमें उससे छुड़वाया था और पूरे देश को एकजुट किया था। ऐसे ही कुछ टैक्सेस लगा दिए गए थे, आप देख सकते हैं, चाय के ऊपर, और रेवेन्यू एक्ट की मदद से ईस्ट इंडिया कंपनी ने, ब्रिटिश इंडिया कंपनी जिसे कह सकते हैं, जो भी टैक्सेस आ रहे थे और उसकी वजह से उसको बॉयकॉट किया गया और अपने ही लोगों पे टैक्स लगाया, जो भी ब्रिटिश के लोग अमेरिका में रहते थे उनके ऊपर। तो Boston Tea Party ये एक डायरेक्ट रिस्पॉन्स था। जो भी लोग अमेरिका में सेटल हो गए थे ब्रिटेन से आके, उन्होंने कहा कि जब हम एक ही देश के हैं तो क्यों हम पे इतना टैक्स लगाया जा रहा है, ये गलत है, और इसका विरोध किया लोगों ने। हालाँकि ब्रिटिशर्स का इसके बारे में कहना था कि काफ़ी ज़्यादा पैसा इससे मिल रहा है हमें और सभी कॉलोनीज पे टैक्स लगाया जाता है, तो यहाँ पे क्यों ना लगाया जाए, इंडिया पे भी तो लगाया जा रहा है। तो ये कुछ खास बातें थी। आखिर ये पार्टी ऑर्गेनाइज किसने करी थी? तो जी हाँ, सैमुअल एडम्स जो थे, जिनको सन ऑफ लिबर्टी भी कहा जाता है, सन्स ऑफ लिबर्टी, आज़ादी की लड़ाई में। यही कारण है कि अमेरिका में लिबर्टी, स्टैचू ऑफ लिबर्टी भी है, इसका बहुत खास इम्पोर्टेंस है। और ये बनाया गया था कॉलोनी सोसाइटी के द्वारा। कैसे बनाया गया था, ये बात है दिसंबर 16 1773 की, जो अपने आप को सन्स ऑफ लिबर्टी कहते थे। ऐसे लुक ग्रुप तैयार हुए और ये मोहॉक इंडियंस जैसे लगते थे, आप देख सकते हैं ड्रेस।
और इन्होंने तीन ब्रिटिश मर्चेंट्स की शिप ले ली बॉस्टन हार्बर से और इन्होंने सारी चाय के जो डब्बे थे वो समंदर में फेंक दिए कि जब डब्बे ही नहीं होंगे तो टैक्स कहाँ से लगाएँगे आप। ये आप देख सकते हैं सीन कि कैसे सारी चाय फेंकी गई। आप आप रिलेट कर पा रहे होंगे शायद कि कैसे दांडी मार्च जाके और गांधी जी ने नमक बनाना चालू किया और आंदोलन हुआ था। ऐसी कुछ यहाँ पे विरोध के रूप में चाय फेंकी गई। आप उससे भी जोड़ सकते हैं जब अंग्रेज़ों के ड्रेस को जलाया गया था भारत में। आज के लिए इतना ही। Thank you.